हेलो एवरीवन, नमस्ते, welcome back to classes by Babita Gupta, Hawks Educational Institute. अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, शेयर करें, दूसरों के साथ भी नॉलेज को ज़रूर बांटें। तो देखिए, जो मैंने अभी पिछले वीडियो आप लोगों के साथ में शेयर किया था, तो काफ़ी मैंने यूज़फुल वीडियो शेयर किए थे, जिसमें आपके के वी एस का सिलेबस शेयर किया था, मैंने आपके साथ में मार्क डिस्ट्रीब्यूशन शेयर किया था, जो बच्चे के वी एस की तैयारी कर रहे हैं। इसके अलावा और भी सब्जेक्ट्स के जो कंटेंट हैं वो आप लोगों के साथ में शेयर किए मैंने। प्रीवियस ईयर के QUESTION PAPER आप लोगों के साथ में शेयर किए हुए हैं, क्योंकि एक एजुकेशनल चैनल है तो जितने भी बच्चे एजुकेशन से जुड़े हुए हैं सबके लिए यूज़फुल चैनल है। और आप लोग अपने अकॉर्डिंग प्लेलिस्ट पे जाकर वो वीडियोस देख सकते हैं, जिसमें कि आपकी B Ed, M Ed, C TET, K V S, D triple S B की प्लेलिस्ट बनी हुई है, M D U, C R S U के क्वेश्चन पेपर्स की आपकी एक अलग से प्लेलिस्ट बनी हुई है, जिस पे आ जाकर आप अपने रिलेटेड वीडियोस देख सकते हैं। तो देखिए, जो पिछला जो वीडियो था जिसमें मैंने आप लोगों के साथ में एक प्रीवियस ईयर का QUESTION PAPER शेयर किया था B Ed second year paper 1। तो आज के वीडियो में मैं B.ED 2nd year का पेपर 2 शेयर करूंगी। 2022 का QUESTION PAPER है ये, जिसमें आपको 5 क्वेश्चन करने होते हैं टोटल, और फर्स्ट क्वेश्चन कंपलसरी होता है। और ये प्रीवियस ईयर के QUESTION PAPER आपके साथ इसलिए शेयर किए जा रहे हैं ताकि आप इनकी तैयारी अच्छे से कर सकें, आपको पेपर का पैटर्न पता हो, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको पता हो कि क्या कौन-कौन से क्वेश्चन आपको तैयार करने हैं। और आपका अगर एग्जाम आने वाला है तो आप इन सभी क्वेश्चंस को अच्छे से तैयार कीजिएगा। तो चलिए देख लेते हैं QUESTION PAPER 2022 ASSESSMENT FOR LEARNING, अधिगम के लिए आंकलन। तो देखिए, इसका जो शॉर्ट नोट्स हैं, फर्स्ट दिया हुआ है आपको difference between evaluation and examination, मूल्यांकन और परीक्षा के बीच में अंतर। सेकंड है आपका क्वाली-, क्वांटिटेटिव एंड क्वालिटेटिव असेसमेंट, मात्रात्मक और गुणात्मक आकलन। इसके बाद नेक्स्ट है आपका एग्जाम ऑन डिमांड, मांग पर परीक्षा। नेक्स्ट है मेजर्स ऑफ वेरिएबिलिटी, परिवर्तनशीलता के उपाय। तो ये चार शॉर्ट नोट है। इसके बाद यूनिट 1 है। यूनिट 1 के अंदर आपको फर्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, what do you mean by assessment, describe N C S 2005 vision of ASSESSMENT FOR LEARNING। आकलन से आपका क्या अभिप्राय है, सीखने के लिए आकलन के एन सी एफ 2005 के दृष्टिकोण का वर्णन कीजिए। इसके बाद सेकंड क्वेश्चन है आपका explain revise Bloom taxonomy 2004 instructional objectives, निर्देशात्मक उद्देश्यों के लिए ब्लूम के संशोधित वर्गीकरण 2000 की व्याख्या कीजिए। इसके बाद में यूनिट 2 है। यूनिट 2 के अंदर दो क्वेश्चन आपको दिए हुए हैं, जिसमें से एक फर्स्ट है आपका explain the process of constructing an objective type achievement test, एक वस्तुनिष्ठ प्रकार की उपलब्धि परीक्षण के निर्माण की प्रक्रिया को समझाइए। नेक्स्ट है आपका what are the different types of feedback, explain the role of feedback in improving learning and learning development. पृष्ठ पोषण के विभिन्न प्रकार क्या हैं, सीखने और सीखने वालों के विकास को बेहतर बनाने में पृष्ठ पोषण की भूमिका स्पष्ट कीजिए।
इसके बाद यूनिट थ्री है। यूनिट थ्री के अंदर का आपको फर्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, उसके अंदर दो नोट्स हैं आपके, जिसमें फर्स्ट है आपका diagnostic and remedial teaching for qualitative assessment, गुणात्मक आकलन के लिए नैदानिक और उपचारात्मक शिक्षण। सेकंड है curricular areas that can not be tested for marks, पाठ्यक्रम वाले क्षेत्र जिन्हें अंकों के लिए परीक्षण नहीं दिया जा, नहीं किया जा सकता। इसके बाद सेवेंथ क्वेश्चन है आपका write short note on the following use of ICT for examination, परीक्षा के लिए आईसीटी का उपयोग। नेक्स्ट है आपका मेरिट्स है and demerits of grading system, grading प्रणाली के गुण एवं गुण अवगुण। इसके बाद है यूनिट फोर। यूनिट फोर के अंदर आपको फर्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है write short notes on the following scales of measurement, मापन के पैमाने। और सेकंड है आपका परसेंटाइल एंड परसेंटाइल रैंक, और ये आपके एट एट मार्क्स के हैं दोनों। इसके बाद क्वेश्चन नाइन आपको दिया हुआ है what do you mean by normal probability curve NPC, explain its characteristics. Normal probability curve से आपका क्या तात्पर्य है, इसकी विशेषताएं बताइए। तो ये आपका QUESTION PAPER 2022 का था, ASSESSMENT FOR LEARNING B.ED 2nd year, और ये mdu का QUESTION PAPER है। और बट ये जो क्वेश्चंस हैं ये सभी यूनिवर्सिटी से के लिए हैं, और जो भी बच्चे किसी भी यूनिवर्सिटी से B.ED कर रहे हैं उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आप सभी इन क्वेश्चंस को अच्छे से तैयार कीजिए और इसी तरीके से यूज़फुल वीडियोज़ और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स मैं आप लोगों के लिए लाती रहूँगी। तो मेरे चैनल के साथ बने रहिएगा, चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अभी के लिए थैंक यू, धन्यवाद।